जी हाँ दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों सीटेट 2019 के लिए एक और एग्ज़ाम डेट यहाँ पे डिक्लेयर हो चुकी है। आपकी अगली एग्ज़ाम कब होगी? अभी हाल ही में सात जुलाई को एग्ज़ाम हो चुकी है और उसके बाद में आपकी कब एग्ज़ाम होगी पूरी जानकारी देंगे। ऑफिशियल नोटिस आ चुका है, ऑफिशियल न्यूज़ आपकी आ चुकी है। और इसके अलावा अगर आप सीटेट की पूरी तैयारी करना चाहते हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर आपको पूरा study material, notes, practice paper, model paper, ये सभी चीज़ें बिल्कुल फ्री में दी जाएगी। आप मार्केट से लोगे तो लगभग आपको पाँच हज़ार रुपये खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन हम आपको बिल्कुल फ्री में दे रहे हैं। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम का ऐप डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पहले ये न्यूज़ देख लीजिए, उसके बाद में आपको ऑफिशियल नोटिस भी दिखा दूंगा मैं। सीबीएसई सीटेट दिसंबर 2019, दिसंबर के अंदर आपका एग्जाम होगा, डेट आपको बताएंगे और इस दिन से शुरू होगा आपका सीटेट आवेदन प्रक्रिया। जी हाँ दोस्तों, सीबीएसई सीटेट दिसंबर 2019 केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने दिसंबर में आयोजित होने वाली सीटेट केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा दिसंबर 2019 परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो इसी माह की 19 तारीख को सीबीएसई की आधिकारिक वेबसाइट www.cbse.nic.in पर जारी होगा। 19 अगस्त दो हज़ार उनतीस को इच्छुक उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि आपकी 18 सितंबर 2019 तय की गई है। 23 दिसंबर 2019 दोपहर तीन बज के तीस मिनट तक फीस का भुगतान किया जा सकेगा। और सीबीएसई ने ऐलान किया है कि सीटेट के तेरहवें संस्करण का आयोजन 8 दिसंबर दो हज़ार उनतीस को होगा, 2019 को होगा। सॉरी, यहाँ पे देख सकते हो आप 8 दिसंबर 2019 को आपका एग्ज़ाम होने वाला है और 7 जुलाई को आपका एग्ज़ाम हो चुका है। आपको अब ऑफिशियल नोटिस दिखा देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, क्लियरली आप देख सकते हो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का ये नोटिस है और 16 आठ 2019 का प्रेस रिलीज सीटेट दिसंबर 2019 यहाँ पे आप देख सकते हो। The Central Board of Secondary Education will be conduct, तेरहवां आपका एग्जाम होने वाला है ये। इससे पहले बारह एग्जाम हो चुके हैं और आठ बारह दो हज़ार उन्नीस को ये संडे के दिन एग्जाम होगा। क्लियरली आप इसमें देख सकते हो। और उन्नीस आठ दो हज़ार उन्नीस को आपका ऑफिशियल नोटिस इसमें आ जाएगा। आप उन्नीस उन्नीस अगस्त से लेकर 18 सितंबर तक फॉर्म भर सकते हो इसमें, तो ऑफिशियल नोटिस आप देख सकते हो। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, नीचे लिंक दिया हुआ है। जय हिंद, वंदे मातरम।